दोस्तों शरीर में पानी की कमी हो जाना या कहिए कि dehydration हो जाने की समस्या बड़ी आम है इसका असर सेहत पर उतना ही बुरा असर होता है जितना किसी और चीज़ का खास तोर पर इसलिए क्योंकि हमारे शरीर का 70% भाग पानी से बना हुआ है और जाता तर लोग शरीर में पानी की कमी यानि की dehydration से होने वाली गंभीर बीमारियों के बारे में नहीं जानते हैं इसलिए आज की इस वीडियो में हम जानेंगे शरीर में पानी की कमी से होने वाले क्या negative effects हो सकते हैं और साथी साथ किन लक्षणों से पानी की कमी का पता लगाया जा सकता है। दोस्तो पानी सभी अंगों के सही काम करने के लिए सबसे जरूरी है। बिलकुल कठोर दिखने वाली हड़ियों में भी 31 प्रतिशत पानी होता है। और कई एक्सपर्ट्स के मताविक शरीर में पानी की कमी, खून की कमी से भी जादा गंभीर समस्या बन सकती है। जो लोग कम पानी पीते हैं, उन्हें दिल, फेफडे, किटनी, लीवर और पाचन तथा पेट की बिमारियां बढ़ने की संभावना बढ़ जाती है। चली, जानते हमारी बॉडी किन लक्षणों से ये बताती है कि शरीर में पानी की कमी है। और पानी जैसा होता है, उसका अर्थ होता है कि आपके शरीर में पानी की परियाप्त मात्रा जारी है। लेकिन अगर यूरिन का रंग हलके पीले से गाड़ा पीला हो जाता है, तो ये डिहाइडरेशन के संकेत हो सकते हैं। नमब फो, डिहाइडरेशन होने का एक संकेत ये भी होता है कि पीला यूरिन आने के बाद आपको जलन या तेज खुझली की दिक्कत हो सकती है। डिहाइडरेशन होने पर यूरिन की मात्रा भी कम हो जाती है। नमब फाइड, शरीर में पानी की कमी होने की स्तिती में व्यक्ति का मुह और गला हर समय सूखा सूखा रहता है। चहरी की तोचा में हर वक्त खिंचाओ मैसूस होता है, साथ ही मुह से दुरगंद आनी भी शुरू हो जाती है। ऐसा इसली होता है क्योंकि सूखे पन के कारण मुह में सलाइवा की परियाप्त मात्रा नहीं बन पाती है। और इस कारण मुह में बड़ी संख्यावे बैक्टीरिया पनब जाते हैं, जो मुह से आने वाली दुरुरुगंद का कारण बनते हैं। शरीर में पानी की कमी होने पर अधिक प्यास लगने की बाद तो समझ में आती है। नीमबू पानी, जल जीरा या फिर इलेक्टरॉल घोलने, इससे आपको तुरंद रहात मिलेगी। शरीर में पानी की कमी के कारण ब्यक्ती हर समय खुद को ठका हुआ महसूस करता है। थोड़ी सी भी मेनद करने के बाद उसका शरीर ठकान से चूर हो जाता है। साथी साथ, पानी की कमी के कारण कई बार शरीर में ब्लड प्रेशर लो होने की दिक्कत हो जाती है। और इस कारण ब्यक्ती को ठकान, घबराहट, सिरदर्द और डेजीनेस हर समय नीन का अनुभो करना जैसी समस्याएं होती है। 9. कई बार डिहाइडरेशन का असर हार्ट पर भी होता है। इस कारण ब्यक्ती की धड़कने बहुत तेज हो जाती है। दिल में भारी पन मैसूस होता है और सांस की गती बढ़ सकती है। 10. कई अलग-अलग शोद में ये बात साबित हो चुकी है कि डिहाइडरेशन होने पर ब्रेन की काम करने की प्रक्रियाद धीमी हो जाती है। और हमारी देश में सदियों से जल को जीवन माना जाता है। अब आपको जानना चाहिए कि जिस तरह हमारी बॉड़ी का 70% हिस्ता पानी है। वैसे एगर दिमाग की बात करें तो ये भी 70% हिस्ता लिक्विडी है। डिहाइडरेशन की इस्तिती में हमारा दिमाग किसी एक काम पर ध्यान केंद्रित नहीं कर पाता। हमें बेचैनी और छटपटाहाट होने लगती है। और यही बज़ा है कि जब हम पानी पीते हैं या लिक्विड डाइट लेते हैं तो हमें असीम शान्ती का एसास होता है। मजा आ जाता है कई बार। तो दोस्तों ये थे कुछ लक्षण जिससे ये समझा जा सकता है कि हमारे शरीर में पानी की कमी है। और आज से सही मातरा में पानी पीगर इस गंभीर समस्याओं से बचा जा सकता है। तो अगर आपको ये जानकारी बसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर जरूर कीजेगा और हाँ जानकारी से भरपूर ऐसे ही फायदेबन हेल्थ वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा।